नमस्कार, हमारा नाम है समरीन और आपने देखना शुरू कर दिया है Live Cities. देखिए, शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक को कोर्ट से बड़ा झटका लगा है। आपको बता दें कि कोर्ट ने शिक्षा विभाग के आदेश पर रोक लगा दी है और फ्रीज किए गए बैंक अकाउंट को ओपन करने का भी निर्देश दे दिया है। लेकिन अब आपके मन में सवाल उठ रहा होगा कि आखिर हम क्यों कह रहे हैं कि के के पाठक को कोर्ट से बड़ा झटका लग गया है। तो आज हम इसी मुद्दे पर सीधी बातचीत करेंगे Patna High Court के जाने माने एडवोकेट देव प्रकाश जी से। सबसे पहले बहुत बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए।
जी धन्यवाद।
जी वकील साहब, सबसे पहले तो हम आपसे समझना चाहेंगे कि आखिर पूरा मामला क्या है और ये मामला कोर्ट कैसे पहुंच गया?
देखिए, झटका संबंधी बात तो नहीं कही जा सकती है, लेकिन दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति जरूर कही जा सकती है।
जी जी। दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति।
बिल्कुल, इसमें कहने में चूंकि हम लोग कानून के विद्यार्थी हैं, इस बात में कोई बिल्कुल कोई दुविधा नहीं है, बिल्कुल स्पष्टता बल्कि है इसमें कि गवर्नर राज्य के एग्जीक्यूटिव हेड हैं।
हम्म, बिल्कुल।
आर्टिकल 154 में ऑलरेडी लिखित लिखा हुआ है और 163 में चीफ मिनिस्टर को काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के हेड होते हैं, तो वो उनको एड एंड एडवाइस करते हैं, लेकिन जो उनका डिस्क्रिशनरी पावर है उसमें एडवाइस नहीं चलेगा।
हम्म, जी।
यूनिवर्सिटी एक्ट आपके यहाँ 1976 है, उसमें सेक्शन 7 सेक्शन 19 में सुप्रीमेसी है गवर्नर की, कही और सुप्रीम कोर्ट का भी आदेश हो चुका है कि, कि यूनिवर्सिटी के केस में चांसलर जो होते हैं वो समूचे के पूरे के हेड हैं और वही हेड हो सकते हैं।
हम्म,
अब वैसे केस में वाइस चांसलर को मीटिंग में बुला लेना, प्रो वीसी को बुला लेना, रजिस्ट्रार को बुला लेना, और बिना बुलाना है तो भाई आप जाइए गवर्नर थ्रू बुलवा लीजिए, वहीं मीटिंग करवा लीजिए, या जहाँ उनके थ्रू चले जाइए।
हम्म, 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 हम्म,
लेकिन कन्फ्लिक्ट करके करना, चूंकि दोनों एग्जीक्यूटिव हैं,
बिल्कुल, बिल्कुल।
एसीएस भी एग्जीक्यूटिव हैं और गवर्नर एग्जीक्यूटिव के हेड हैं, टॉप बॉस हैं वो, एग्जीक्यूटिव हेड स्टेट के गवर्नर ही माने जाते हैं।
हम्म,
बिटवीन द आर्म्स एक कन्फ्लिक्ट हो रहा है।
हम्म,
मैंने पहले भी इस केस में कहा था कि ये दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है, इसमें कहीं न कहीं चीफ मिनिस्टर को बीच में पढ़ के रिजॉल्व कर देना चाहिए था, बहुत छोटी सी बात थी,
हम्म,
लेकिन ऐसा हुआ नहीं, हाई कोर्ट तक मामला पहुंच गया।
हम्म। मुख्यमंत्री ने हस्तक्षेप किया नहीं?
नहीं, नहीं करना ये होता इलेक्शन कारण नहीं कर न किए हों।
जी, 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 जी।
अब हाई कोर्ट तक जाना इस बात के लिए, दो एग्जीक्यूटिव ही आपस में लड़े हों और उस मामला हाई कोर्ट चला जाए, वो तो भला हो कि जो एक महाधिवक्ता महोदय हैं उन्होंने अपनी जिम्मेवारी जो आर्टिकल 165 के सब आर्टिकल 2 में लिखा हुआ है उसकी उन्होंने निर्वाह किया, और एडिशनल सॉलिसिटर जनरल जो गवर्नर के एडवोकेट हैं, उन दोनों जो वकीलों को लोग बोलते हैं, वकीलों ने बीच में पंचायती कर दी, एडवाइटर <clears throat> एडवाइटर की भूमिका निभा दी।
हम्म, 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 जी। जी।
इन्होंने एक बीच में बहुत ही सौहार्दपूर्ण वातावरण का वास्ता निकाल दिया।
हम्म।
एक उनको है कि फाइनेंस हमारा जाता है तो फाइनेंस का फाइनेंस ज़्यादा तो गवर्नर भी उसी फाइनेंस के हेड है ना।
हम्म।
गवर्नर क्या कहेंगे फाइनेंस को फीटर अवे कर दो, कोई गवर्नर नहीं चाहेंगे ये चीज़।
बिल्कुल बिल्कुल जी। हम्म।
बैठ के मीटिंग आपस में लड़ने की बात कहाँ उठ रही है कि एसीएस का कंफ्लिक्ट विद द गवर्नर हमको समझ में नहीं बात रही, कहाँ दोनों तो सिस्टम के ही पार्ट हैं, दोनों का लॉ एक ही है, दोनों एक ही चीज़ से गवर्नर हो रहे हैं, तो लड़ने कहाँ बात होती है, कहीं ये कहीं ना कहीं पर्सनल हुई और फैंसीज का मामला हो सकता है, लेकिन लॉ में कहीं कोई दुविधा नहीं है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म। ठीक है।
लेकिन दोनों जो महाधिवक्ता महोदय और एडिशनल सॉलिसिटर जनरल ने बैठ के समझिए कि कल था इनके यहाँ ऑनरेबल जस्टिस अंजनी कुमार शरण के यहाँ मामला टेकअप हुआ, शायद 193 पर था, लेकिन इसको मेंशन करके लाया गया होगा, साढ़े दस बजे टेकअप हो गया।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
और टेकअप होने के बाद इसमें कहा गया कि इस ढंग की बातें हैं कि सारे शिक्षकों का वेतन बंद है, जो रिटायर कर जो रिटायर कर चुके हैं उनका पेंशन बंद है, कोई काम यूनिवर्सिटी में नहीं हो पा रहा, एग्जामिनेशन शेड्यूल नहीं निकल पा रहा है, सारा ठप है, चूंकि अकाउंट सारे सीज कर दिए गए और एक नहीं लगभग सारे नौ नौ यूनिवर्सिटी तो ऑलरेडी पिटिशनर हैं, पता नहीं इसके अलावा कोई यूनिवर्सिटी बिहार में है कि हमको नहीं पता, लेकिन नौ यूनिवर्सिटी बिहार के पिटिशनर इस केस में है और सब मिला करके तैंतालीस चौवालीस एडवोकेट सब मिला के इसमें भाग लिए हैं।
हम्म। बिल्कुल, बैंक अकाउंट फ्रीज है। जी जी जी। हम्म हम्म। हम्म बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म। हम्म। ठीक है। तैतालीस चौवालीस एडवोकेट इसमें भाग लिए हैं।
समझिए कोर्ट रूम की क्या स्थिति उसमें हुई होगी।
जी। बिल्कुल बिल्कुल।
अब उसमें
मतलब तो ये तो हाई प्रोफाइल मामला हो गया वकील साहब।
मामला दुर्भाग्यपूर्ण है, हाई प्रोफाइल क्या होगा, ये दुर्भाग्यपूर्ण मामला है।
जी जी। हम्म।
तो इसमें इसमें एक एडवाइटर की भूमिका में जो एडवोकेट जनरल उन्होंने कहा कि इसमें एक मीटिंग हम लोग करा देते हैं।
हम्म। ठीक है।
तो चूंकि उसके पहले जो यूनिवर्सिटी के जो एडवोकेट्स थे वो काफ़ी गुस्से में थे और वो बोल रहे थे कि साहब हम लोग की स्थिति ऐसी हो गई है कि एक आरडीडी और डीओ हमारे ऊपर एफआईआर कर रहा है, कैसे यूनिवर्सिटी चलावे, हम वाइस चांसलर हैं, हम प्रो वाइस चांसलर हैं और हमारी स्थिति है कि हमारे ऊपर ये एफआईआर तक कर रहे हैं, हमारा अकाउंट सीज कर रहे हैं, हम काम कैसे करें स्थिति में।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो इस बात अभी इसका निर्णय नहीं हुआ, सेवनटीन्थ मई को पुनः फिर टेकअप होगा।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
इसमें यह कहा गया एक गुडविल गेस्चर में न्यूट्रल प्लेस पर, जो ना सचिवालय का जगह हो न गवर्नर हाउस का जगह हो, एक मीटिंग आप करा लीजिए।
हम्म। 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 ठीक है।
जो मौर्या होटल डिसाइड हुआ छः तारीख डिसाइड हो गया, छः मई को, छः मई डिसाइड हो गया, वो तो मीटिंग कर लीजिए ग्यारह बजे से, और वो मीटिंग का जो खर्च होगा मौर्या होटल का वो एजुकेशन डिपार्टमेंट वहन करेगी।
हम्म। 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 अच्छा, मतलब शिक्षा विभाग वो खर्च उठाएगी, के के पाठक वो खर्च उठाएंगे।
नहीं, क्योंकि पाठक नहीं, शिक्षा विभाग कर सकते हैं, बिहार सरकार कर सकते हैं।
जी, अपर मुख्य सचिव तो के के पाठक हैं जी।
जी बिल्कुल, जिस व्यक्ति को ना हम कहीं टारगेट किया जाए, वो पर पोजीशन को ही टारगेट किया जाए।
हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो ये कहा गया शिक्षा बस खर्च को उठाएगी और इस, इस इसको करके मीटिंग जो होगी तो मीटिंग उन्होंने कहा कि भाई मीटिंग में अध्यक्षता कौन करेगा, क्योंकि वाइस चांसलर जब बैठेंगे तो चांसलर के बाद वाइस चांसलर हैं, तो उनके तो अध्यक्षता तो मानेंगे नहीं उनकी, तो बोला प्रिजाइडिंग प्रिजाइड कौन करेंगे।
हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल जी। हम्म। जी। हम्म।
तो उस पर ऑनरेबल हाई कोर्ट ने कहा कि ठीक है, चीफ सेक्रेटरी अगर फुर्सत में हैं तो प्रिजाइड कर देंगे, अध्यक्षता उसकी कर देंगे मीटिंग।
हम्म।
अगर वो
मतलब अच्छा, मतलब के के पाठक अगर फुर्सत से हैं?
नहीं, चीफ सेक्रेटरी, मुख्य सचिव, जो आर के महाजन साहब हैं, वो अगर वो फुर्सत में है तो जाकर अध्यक्षता उस मीटिंग का करें।
अच्छा, जी। जी, जी, जी। हाँ। ठीक है।
लेकिन अगर वो फुर्सत में नहीं, चूंकि इलेक्शन भी चल रहा है, अगर वो फुर्सत में नहीं है, व्यस्त हैं, तो कोई भी उस मीटिंग के अध्यक्ष नहीं होंगे।
हम्म, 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 हम्म। हम्म। कोई भी उस मीटिंग के अध्यक्ष नहीं होंगे।
कोई नहीं होंगे, तब इंटरैक्टिव सेशन होगा, आपस में बातचीत कर लीजिए, जैसे बातचीत बैठ के हम लोग करते हैं ना, सोफा बैठ के गपशप, आपस में बैठ के बातचीत करेंगे, कोई पैसा नहीं, कोई सेंट्रल प्लेस पर बैठ गए और आप कहिए आप बोलिए आप बोलिए, फिर जहाँ से मन हो तहाँ से कट कर दीजिए, वो नहीं होगा।
अच्छा, ठीक है। हम्म, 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 हम्म। बिल्कुल।
एक इंटरेक्टिव सेशन होगा। तो उन लोगों ने, जो यूनिवर्सिटी वकीलों ने कहा कि भाई वो सेशन होगा, फिर कहीं ना कहीं फिर वो, चूंकि भाई वाइस चांसलर तो फाइट आउट नहीं कर सकते इन चीज़ों को, तो बोला कि वो शिक्षाविद हैं, तो बोला कि इस ढंग से अगर बात अगर कुछ होगी और कुछ इस ढंग का वातावरण हो गया, कुछ गर्मा गर्मी हो गई, चूंकि झगड़ा कन्फ्लिक्ट का मैटर है, उनका कहना कि हमारा आदेश नहीं माना, उनका कहना कि आपके आदेश के अंतर हम आते नहीं हैं, तो इस ढंग की बात होगी तो क्या होगा।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
तो ऑनरेबल हाई कोर्ट ने कहा कि वीडियोग्राफी में मीटिंग होगी, वीडियोग्राफी कराइए और इंटरेक्शन करा लीजिए।
अच्छा।
अगर अध्यक्षता चीफ सेक्रेटरी करें तो बहुत अच्छी बात है, नहीं करते इंटरेक्शन करके एक गुडविल गेस्चर में इस बात को सबको सेटल कर लीजिए, सेटल करके बात खत्म करिए।
जी, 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 जी। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
बाय दैट टाइम जो मुख्य कांटा गड़ा हुआ था वो था कि सारे अकाउंट को डिफ्रीज करिए, सब लोगों को वेतन रिटायर, जो पेंशन रिटायर बेनिफिट्स है और एग्जाम शेड्यूल, उसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल, जी। हम्म, हम्म। हम्म।
और जब तक ये केस की हियरिंग चलती रहेगी, इस बीच में कोई भी कठोर कार्रवाई उनके अगेंस्ट में, यूनिवर्सिटी के अगेंस्ट में और भाई किसी भी पदाधिकारी के अगेंस्ट में नहीं होगी।
हम्म। हम्म।
यह भी कहा गया कि यूनिवर्सिटी के जो फाइनेंस ऑफिसर हैं, वाइस चांसलर हैं, प्रो वी सी हैं, रजिस्ट्रार हैं, वो सारे भी आवें और साथ में शिक्षा विभाग के भी ए सी एस के अलावे और जो पदाधिकारी की पोस्ट के पदाधिकारी हैं जो इनसे जुड़े हुए हैं, वो सारे भी आवे।
जी। हम्म। हम्म। बिल्कुल, हाँ, हाँ। हम्म।
ये नहीं केवल ए सी एस ही आवे, बाकी लोग भी आवे और एक सौहार्दपूर्ण वातावरण में एक मीटिंग कर लें और मीटिंग करके इस बात को सेटल करने का प्रयास करें।
जी, जी, जी। हम्म। हम्म। हम्म।
हम सेवनटीन्थ मई को इस मैटर को रख रहे हैं, सेटल हो गया तो सो मत सो, नहीं होगा तो कोर्ट तो डिसाइड कर ही देगा, कोर्ट तो कानून पर जाएगा, कोर्ट कानून पर जाएगा, कानून डिसाइड कर, कोर्ट को कितना कोर्ट समय लगेगा डिसाइड करने में।
हम्म। ठीक है। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। जी, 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 जी। हम्म, हम्म, हम्म।
लेकिन समूचे मिला के मैं यही कहूंगा कि ये वातावरण दुर्भाग्यपूर्ण है।
हम्म। हम्म।
ये मीटिंग मुख्यमंत्री के घर पर भी हो सकती थी और सेटल हो, पांच मिनट लगता उनको सेटल करने में, भाई वो तो सबके हेड हैं, सेटल हो सकता था।
जी। हम्म, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
ये बातें इतनी ये बातें इतनी बढ़नी नहीं चाहिए थी, ये दुर्भाग्यपूर्ण बात है।
जी, आमने-सामने बुलाकर। जी। जी, जी, जी। हम्म। अच्छा, हम ये भी समझना चाहेंगे आपसे वकील साहब कि इस बैठक की जरूरत क्यों पड़ी? मतलब बैठक भी अब हो रही है, आपने बताया कि अध्यक्षता के लिए भी जो है पेश मंजस में स्थिति फंसी हुई थी, लेकिन बैठक की जरूरत क्यों पड़ गई?
देखिए, बैठक तो एक प्रेशर कुकर का काम करेगा।
हाँ।
प्रेशर कुकर में से नहीं विसिल होता है कि प्रेशर बहुत हो गया तो निकाल दिया, बैठक उसी का काम करेगा।
जी। हम्म।
जब आपने उनका अकाउंट फ्रीज कर दिया, लोगों के वेतन रुक गए, गाड़ी में पेट्रोल नहीं मिल रहा होगा, जाने आने का खर्चा नहीं चल रहा होगा, अभी मीटिंग में आएंगे तो किस खर्चे से आएंगे उस पर भी, चूंकि खर्चे तो मिलते हैं आने के, प्लस जो पेमेंट, अच्छा इनका तो मान लीजिए अभी कार्यरत हैं, जो रिटायर कर गए दस साल पाँच साल पहले, उनका क्या दोष है?
जी। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। पेमेंट ही नहीं मिली है। जी। हाँ, हाँ। उनका हम्म।
आपने उनका भी रोक दिया पेमेंट, सारे पेमेंट भुगतान रुक गए।
हम्म, हम्म।
ये तो समझिए अगर सुप्रीम कोर्ट ही मामला पहुंच गया तो बहुत बड़ा हंगामा होगा, क्योंकि पेंशन किसी का आप नहीं रोक सकते, और पेंशन आप रिटायर आदमी का आप रोक दिए हैं और उसका अकाउंट फ्रीज कर दिए, तो पता नहीं कैसे इस सोचने इस ढंग का स्टेप उठ रहा है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म। हम्म।
ये मेरे समझ के बाहर की बात है।
अच्छा, ये बैठक होगी कब वकील साहब? कहाँ होगी ये तो आपने बता दिया, ये होगी कब?
ये छह मई को, छह मई को ग्यारह बजे दिन में होगी मीटिंग ये।
6 मई को ये बैठक होगी। जी ठीक है, ठीक है।
अब कितने देर मीटिंग चलेगी वो नहीं लिखा हुआ है, लेकिन छह मई को यह भी कहा गया गुडविल गेस्चर में पेमेंट भी शिक्षा विभाग करेगी और उस मीटिंग को सौहार्दपूर्ण करके बात को सेटल करके खत्म करें।
जी, जी। हाँ। ठीक है। हम्म। हम्म।
ये बात इस ढंग से नहीं हो तो, और दूसरा भी इस भी नहीं हो कोई ओवर बियरिंग हो जाए, उसके ऊपर प्रीडोमिनेंस हो जाए मीटिंग में, इसके लिए वीडियोग्राफी भी करा दी गई है।
नहीं हो, बिल्कुल। हम्म, हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
जी,
अच्छा, आपको क्या लगता है इस बैठक में के के पाठक पहुंचेंगे?
आदेश तो है इसमें,
और अगर के के पाठक नहीं पहुंचे तो?
तो बाद में कोर्ट जानेगी इस बात को, नहीं पहुंचेंगे तो सॉल्व समाधान नहीं होगा, और समाधान नहीं होगा तो इनका तो अकाउंट तो डिफ्रीज हो चुका, अकाउंट डिफ्रीज हो गया, बीच में कोई नो कोई कोर्ट से एक्शन नहीं होगा, तो यूनिवर्सिटी तो अभी मोटा मोटी अभी एक, एक कदम जीत चुकी है।
जी। जी, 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 जी। हाँ। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
और जो एडवोकेट जनरल है,
मतलब कि के के पाठक को एक झटका लग चुका है, क्योंकि यूनिवर्सिटी जीत चुकी है, शिक्षा विभाग के आदेश पर रोक भी लग गई है।
झटका हुआ। देखिए देखिए हम व्यक्ति विशेष को राज्य के सामने कुछ नहीं मानते हैं, राज्य महत्वपूर्ण, स्टेट इज इम्पोर्टेंट.
जी। हम्म, हम्म, हम्म।
तो व्यक्ति विशेष का झटका कोई मतलब नहीं होता है। झटका झटका व्यक्ति से क्या लगेगा?
हम्म।
झटका तो लगा स्टेट को कि सारे परीक्षा का शेड्यूल नहीं निकल रहा है, सारे लोगों का पेंशन नहीं मिल रहा है, सारे यूनिवर्सिटी कार्यकलाप सब ठप हो गए, यूनिवर्सिटी जो दोनों उसी के सरकार के ही हैं, अब यूनिवर्सिटी के लोग केस कर रहे हैं, सारे यूनिवर्सिटी लाइन में लगे हुए हैं, ऊपर से गवर्नर लगे हुए हैं, क्या स्थिति है?
हम्म। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल, जी, जी। हम्म, हम्म।
ये तो कहीं ना कहीं माने पैरालाइज सिस्टम हो गया कहा जाए, पैरालाइज सिस्टम माना जाएगा इसको कि कहीं ना कहीं सिस्टम पैरालाइज हो गया, इसमें कहीं इंटरवेंशन रिजॉल्व करना चाहिए था, ये सही स्थिति नहीं है।
पैरालाइज सिस्टम हो गया है। जी। हम्म, हम्म, हम्म।
मैंने बार बार मैंने कहा कि दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है।
दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है। क्या लगता है वकील साहब, 17 तारीख को अगली सुनवाई होनी है, क्या लगता है 17 तारीख को क्या होने जा रहा है इस मामले
लेकिन सेटल तो कोर्ट कर ही देगी, सेटल अगर कर लें तो अच्छी बात है, नहीं तो कोर्ट सेटल कर देगी, कोई उपाय नहीं है इसमें।
जी। हम्म।
चूंकि आपने देखा कि महाधिवक्ता महोदय और जो एडिशनल सॉलिसिटर जनरल हैं, वो दोनों में उन लोगों ने बड़ा पॉजिटिव और जो एक कंस्ट्रक्टिव वे है वो करके सेटल करने का प्रयास किया है, इसलिए इसमें लड़ने की गुंजाइश कम लग रही है।
हम्म।
हमें लगता है कि इसके बाद अब सेटल हो जाना चाहिए।
सेटल हो जाना चाहिए।
जब अब कोर्ट को इसके आगे स्टेप उठाने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए।
जी।
अभी तो कोर्ट ने डिफ्रीज कर दिया अकाउंट सारा, और यह भी कहा कि नो कोर्ट से बीच में आप नहीं ले सकते, लेकिन अगर इसके बाद भी सेटल नहीं हुआ और आगे भी जरूरत पड़ी तो हमें लगता है कि अब स्थिति और तो कोर्ट तो निर्णय दे ही देगी, अपनी लगभग निर्णय दे चुकी है लगभग, चूंकि वो तो बाकी पॉइंट पर कोर्ट अभी गई भी नहीं कि उनको किनको क्या अधिकार है और कौन अल्ट्रा वायर है, क्षेत्राधिकार को कौन अतिक्रमण कर रहे हैं, इस पर तो भी कोर्ट गई ही नहीं।
हाँ। जी। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। जी, जी, जी। हम्म। हम्म।
अगर वो मीटिंग हो गई सेटल हो जाती है सो मच सो गुड, नहीं अगर होता है तो पुनः एक दुर्भाग्यपूर्ण घटना है।
हम्म। क्या लगता है मामला सुप्रीम कोर्ट भी पहुंच सकता है वकील साहब?
नहीं नहीं, यहीं सेटल हो जाएगा, क्योंकि कोई अधिवक्ता लड़ने को तैयार नहीं है ना।
जी।
हम्म।
महाधिवक्ता महोदय ने कंस्ट्रक्टिव वे ले लिया।
नहीं, हो सकता है कि के के पाठक सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा भी खटखटा दे, एक वो भी परिस्थिति बन जाए,
बुरी स्थिति होगी उसमें, बुरी स्थिति हो जाएगी, क्योंकि गवर्नर इसमें इन्वॉल्व है, गवर्नर स्टेट के हेड हैं, ये कॉन्स्टिट्यूशनल फेल्योर माना जाएगा।
बुरी स्थिति हो। जी जी जी।
ये बुरी स्थिति, गवर्नर से आप नहीं लड़ सकते, गवर्नर एग्जीक्यूटिव हेड होते हैं, उनसे आप लड़ नहीं सकते।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। बिल्कुल। और अगर मामला सुप्रीम कोर्ट जाता है तो किसके हक में फैसला हो सकता है, किसको झटका लग सकता है?
देखिए, गवर्नर की अपने सही फुटिंग पर है, गवर्नर का फुटिंग तो बिल्कुल सही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है।
जी। हम्म हम्म। हम्म।
अब जो स्टेप्स लिए गए थे इस इसको गवर्नर थ्रू मीटिंग करवा, मान लीजिए कोई एग्जामिनेशन नहीं हो रहा है या फाइनेंशियल इरेगुलरिटी, इसको तो और तरीके से भी देखने का तरीका है ना, आज तक चल ही रहा था यूनिवर्सिटी ना, इसके लिए इतना ज़्यादा हार्ड और केयरलेस स्टेप उठाने की क्या जरूरत थी?
हम्म। हम्म।
कोर्सिव स्टेप आज तक यूनिवर्सिटी नहीं चल रहा था क्या?
बिल्कुल बिल्कुल, जी जी जी।
चल ही रहा था ना।
हम्म, तो मतलब अब देखना होगा कि आगे आगे क्या कुछ होता है। हमने आपको बताया है कि के के पाठक को बड़ा झटका भी लग गया है और हमने आपको बताया है कि इस मामले में अगली सुनवाई सत्रह तारीख को होनी है। तो अब देखना होगा कि आगे आगे क्या कुछ होता है। तो ये पूरी बातचीत आपको कैसी लगी है कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। तो ऐसे तमाम अपडेट्स के लिए ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा और देखते रहिएगा Live Cities. बहुत शुक्रिया।